विद्यार्थियों, एमए फाइनल का सातवां प्रश्न पत्र अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत राष्ट्रीयता के बारे में हम पढ़ेंगे। राष्ट्रीयता वैसे तो प्रत्येक राज्य के कानूनों के द्वारा या कानूनों के नियमों के द्वारा निर्धारित होती है, पर इसलिए क्योंकि इसका प्रभाव अंतर्राष्ट्रीय कानून पर भी पड़ता है, ये अत्यंत महत्वपूर्ण है अंतर्राष्ट्रीय कानून में भी। तो राष्ट्रीयता हम किसे कहते हैं और अंतर्राष्ट्रीय विधि में इसका क्या महत्व है, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी। अंतर्राष्ट्रीय विधि की बात हम करें या अंतर्राष्ट्रीय कानून की बात करें तो वहाँ राष्ट्रीयता के महत्व को जान लेना अति आवश्यक है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कानून में राष्ट्रीयता विहीन व्यक्ति की स्थिति अनाथ जैसी ही होती है। इसलिए राष्ट्रीयता को अंतर्राष्ट्रीय कानून में असाधारण गरिमा प्राप्त होती है और अंतर्राष्ट्रीय कानून की दृष्टि से राष्ट्रीयता के कई महत्वपूर्ण परिणाम हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कूटनीतिक संरक्षण का यदि प्रश्न हो तो राष्ट्रीयता के आधार पर एक व्यक्ति विदेशों में कूटनीतिक संरक्षण पाने का अधिकार होता है, उसे प्राप्त होता है। और विदेश में निवास के समय एक व्यक्ति के सम्मुख यदि कोई कानून या राजनीतिक उलझन पैदा होती हो तो वहाँ स्थित उनके राज्य का दूतावास पूरी पूरी सहायता करता है। इसी तरह हम देखें तो व्यक्ति और राज्य के बीच की कड़ी भी राष्ट्रीयता है। राष्ट्रीयता व्यक्ति और राज्य के बीच संबंध स्थापित करने वाली महत्वपूर्ण कड़ी मानी जाती है, क्योंकि राष्ट्रीयता के माध्यम से ही सामान्य रूप से व्यक्ति राज्य द्वारा अंतर्राष्ट्रीय कानून के लाभों का उपयोग करते हैं। और राष्ट्रीयता से व्यक्ति के कर्तव्य भी स्पष्ट होते हैं। यह व्यक्ति को कर्तव्य सौंपती है कि वह अपने राष्ट्र के प्रति निष्ठा और राज्य भक्ति को बनाए रखे। इस दृष्टि से आवश्यकता पड़ने पर राज्य की सैनिक सेवा करना व्यक्ति का कर्तव्य बन जाता है। युद्ध के समय भी व्यक्ति की शत्रुता तथा मित्रता का ज्ञान राष्ट्रीयता से होता है, क्योंकि युद्ध के समय किसी व्यक्ति की शत्रुता और मित्रता व्यक्ति की राष्ट्रीयता के आधार पर निर्धारित की जाती है। यदि व्यक्ति की राष्ट्रीयता शत्रु राज्य से मिलती है अथवा शत्रु के मित्र राज्य से मिलती है तो वह संभवतः मित्र नहीं होगा, और यदि व्यक्ति उस राज्य का ही अथवा उसके मित्र राज्य का राष्ट्रिक है तो वह निश्चय ही मित्र हो सकता है।
राज्य के क्षेत्राधिकार के प्रयोग में भी सुविधा रहती है। राष्ट्रीयता के आधार पर राज्य अपने क्षेत्राधिकार का प्रयोग भी करता है। किसी मामले में एक राज्य का क्षेत्राधिकार है अथवा नहीं, इसका निश्चय करने के लिए संबंधित व्यक्तियों अथवा संस्थाओं की राष्ट्रीयता को देखा जाता है। तो इस तरह से राष्ट्रीयता रहित व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय कानून के संरक्षण का कोई उपयोग नहीं कर सकते। यदि एक राज्य के नागरिक को किसी राज्य से कोई हानि उठानी पड़ती है तो कोई भी उनका मामला उनके ही राज्य द्वारा उठाया जा सकता है और उन्हें उचित न्याय दिलाने का प्रयास किया जा सकता है। तो राष्ट्रीयता का महत्व अंतर्राष्ट्रीय कानून में बहुत अधिक है। इसे कैसे प्राप्त किया जा सकता है, इससे पहले मैं इसकी परिभाषा और अर्थ के बारे में थोड़ी चर्चा करूँगी। क्योंकि राष्ट्रीयता वह गुण है जो किसी विशिष्ट जाति अथवा राष्ट्र की सदस्यता से उत्पन्न होता है और जो किसी व्यक्ति की राजनीतिक स्थिति अथवा उसकी राज्यनिष्ठा निश्चित करता है। यह एक प्रकार का निरंतर चलने वाला वैध संबंध है जो प्रभुता संपन्न राज्य और नागरिक के बीच स्थापित होता है। इस संबंध में कुछ विद्वानों ने अपने मत भी दिए हैं। जैसे ओपनहाइम ने ये कहा, एक व्यक्ति की राष्ट्रीयता का अर्थ उसका किसी राज्य की प्रजा होना और इसलिए इसका नागरिक होना भी है। गार्डनर की परिभाषा यदि हम देखें तो उन्होंने भी यही कहा कि राष्ट्रीयता भावना की वस्तु है। यदि किसी जनता ने राष्ट्रीयता को प्राप्त कर लिया है तो केवल इसी कारण कि लोग विश्वास करते हैं कि वे आपस में एक दूसरे के साथ ऐसे दृढ़ स्नेह बंधन में बंधे हुए हैं, जिससे ये प्रकट होता है कि वे इसी प्रकार बंधे हुए लोगों से भिन्न हैं। रीलिंच विवाद में ब्रिटिश मैकसन ने क्लेम्स कमीशन के निर्णय में राष्ट्रीयता की परिभाषा देते हुए ये कहा कि किसी मनुष्य की राष्ट्रीयता प्रभुत्व संपन्न राज्य तथा नागरिक के मध्य का संबंध है। किसी मनुष्य की राष्ट्रीयता का मौलिक आधार उसकी किसी स्वतंत्र राजनीतिक समुदाय की स्वतंत्रता है। तो इसलिए ये स्पष्ट होता है कि राष्ट्रीयता का मौलिक आधार स्वतंत्र राजनीतिक समुदाय की सदस्यता है। इस कानूनी संबंध के परिणाम स्वरूप राज्य तथा व्यक्ति दोनों के कुछ अधिकार और कर्तव्यों का जन्म होता है। तो राष्ट्रीयता वो महत्वपूर्ण अवधारणा है जो अंतर्राष्ट्रीय कानून को बहुत अधिक प्रभावित करती है।
अब हम देखेंगे कि राष्ट्रीयता को कैसे प्राप्त किया जाता है या राष्ट्रीयता प्राप्ति के प्रकार कौन कौन से माने जाते हैं। तो वैसे वर्तमान समय में यह निर्धारित करना कि कौन व्यक्ति राज्य का विषय है और कौन नहीं है, राष्ट्रीय कानून का ही कार्य है। राष्ट्रीयता प्राप्त करने के पाँच मुख्य साधन माने जाते हैं। हालाँकि कोई राज्य इन पाँचों को स्वीकार करने के लिए बाध्य नहीं है, फिर भी सभी राज्य व्यवहार में इनका पालन करते हैं और ये साधन होते हैं जन्म द्वारा राष्ट्रीयता, दूसरा देशीयकरण द्वारा राष्ट्रीयता, तीसरा यदि हम देखें तो पुनः प्राप्ति द्वारा राष्ट्रीयता, अधीनता द्वारा राष्ट्रीयता और प्रदेश के हस्तांतरण द्वारा राष्ट्रीयता। ये प्रमुख पाँच साधन माने गए हैं। हम एक एक करके यहाँ इन सभी को स्पष्ट करेंगे। जन्म द्वारा राष्ट्रीयता राष्ट्रीयता प्राप्त करने का मुख्य आधार माना गया है। विभिन्न राज्यों में जन्म द्वारा नागरिकता प्राप्त करने से संबंधित एक जैसे नियम नहीं है, क्योंकि जर्मनी आदि कुछ राज्यों में यह नियम स्वीकार किया गया है कि माँ बाप की नागरिकता एक निर्णायक तत्व है। राज्य के नागरिकों का बच्चा स्वयं ही राज्य का नागरिक बन जाता है, चाहे उसका जन्म देश में हुआ हो अथवा विदेश में। इस नियम के अनुसार अवैध बच्चों को उनकी माँ की राष्ट्रीयता प्रदान की जाती है। इसे रक्त नियम कहा जाता है। यह पितृमूलक या वंशमूलक राष्ट्रीयता कहलाती है और इसके अनुसार लंका या चीन में पैदा होने पर भी जर्मन माता पिता की संतान जर्मन ही होगी। तो जन्म के आधार पर दी जाने वाली राष्ट्रीयता का एक अन्य प्रकार भूमि का नियम भी होता है। इसके अनुसार राष्ट्रीयता माता पिता के रक्त के संबंध पर नहीं, वरन उसी भूमि अथवा प्रदेश पर निर्भर रहती है जहाँ उस बालक ने जन्म लिया। इसे भूमि का नियम कहा जाता है। यह नियम अर्जेंटीना में स्वीकार किया जाता है। यहाँ ऐसी व्यवस्था है कि यदि बालक ने अर्जेंटीना की भूमि पर जन्म लिया है तो उसे वहाँ की नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी, चाहे उसके माँ बाप विदेशी ही क्यों न हो। दूसरी ओर यदि अर्जेंटीना के नागरिकों का बालक विदेश में जन्म लेता है तो वह विदेशी माना जाएगा। तो अमेरिका और ब्रिटेन में नागरिकता प्राप्ति के संबंध में एक मिश्रित नियम अपनाया जाता है। यहाँ के राष्ट्रीय कानून के अनुसार न केवल देश और विदेश में पैदा हुए इनके नागरिकों के बच्चों को नागरिकता दी जाती है, वरन प्रदेश में पैदा होने वाले विदेशी माँ बाप के बच्चों को भी नागरिकता सौंपी जाती है। जो बालक वायुयान या जलपोत में जन्म लेते हैं, उनको जहाज़ पर फहराने वाली ध्वजा से राज्य की राष्ट्रीयता प्रदान की जाती है, यानी वो कौन से राष्ट्र का या राज्य का ध्वजा वाला जहाज़ है। संयुक्त राज्य अमेरिका के कानून के अनुसार केवल स्वदेशी नागरिकों के इस प्रकार उत्पन्न हुए बच्चों को ही नागरिकता दी जा सकती है, विदेशियों के बच्चों को नहीं। और भारतीय नागरिकता कानून 1955 में भूमि अधिनियम या भूमि नियम दोनों ही स्वीकार किए गए हैं। जन्म द्वारा नागरिकता प्राप्ति से संबंधित कुछ समस्याएँ हैं, उनके अवसरों पर राज्य ने व्यवहार में किसी एक सिद्धांत को न अपनाकर दोनों को ही स्वीकार किया है। इसके साथ साथ कभी कभी निवास की शर्त भी जोड़ दी गई है। संयुक्त राज्य अमेरिका में पंजीकृत जहाज़ों में जन्म लेने वाले बालक वहां की राष्ट्रीयता प्राप्त नहीं कर सकते। लाम लाम माओ के विवाद में लाम माओ को विदेशी मानकर अमेरिका में प्रवेश से रोक दिया गया। इसका जन्म अमेरिका द्वारा पंजीकृत एक व्यापारिक जहाज़ में महासमुद्र में हुआ था और उसके माता पिता अमेरिका के निवासी थे, किंतु चीन के राष्ट्रिक थे। सर्किट न्यायालय ने यह मत व्यक्त किया कि अमेरिकी संविधान के शब्दों को केवल भूमि क्षेत्रों और प्रादेशिक जल पर ही लागू किया जा सकता है, जिसके निश्चित स्थिति और मान्य सीमाएँ होती हैं। जलपोत की कोई निश्चित स्थिति नहीं थी, अतएव महासमुद्र में अमरीकी जहाज़ पर जन्म लेने वाले अपने माँ बाप की राष्ट्रीयता प्राप्त वो कर सकेगा। तो इस तरह की अलग अलग देशों के द्वारा अलग अलग व्यवस्थाएँ की जाती है। फिर है जैसे देशीयकरण द्वारा राष्ट्रीयता। तो जन्म के अतिरिक्त राष्ट्रीयता प्राप्त करने का दूसरा महत्वपूर्ण प्रकार देशीयकरण माना जाता है। देशीयकरण द्वारा ऐसे व्यक्ति को राष्ट्रीयता सौंपी जाती है जो जन्म के आधार पर विदेशी है। इसके अनुसार एक राष्ट्र के नागरिक दूसरे राज्य की राष्ट्रीयता प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। विभिन्न देशों के राष्ट्रीय कानून के अनुसार देशीयकरण के अनेक तरीके हैं। विवाह द्वारा पत्नी को पति की राष्ट्रीयता मिल जाती है। अवैध संतान को जब वैध बनाया जाता है तो उसे पिता की नागरिकता प्राप्त हो जाती है और किसी देश में निवास करके भी वहाँ की नागरिकता प्राप्त कर ली जाती है। जब एक देश से नागरिकता प्राप्ति के लिए संबंधित व्यक्ति प्रार्थना करे तो उसे भी वहाँ की नागरिकता दे दी जाती है और किसी देश में सरकारी अधिकारी नियुक्त हो जाने के बाद एक व्यक्ति वहाँ का राष्ट्रिक मान लिया जाता है। तो देशीयकरण से मिलने वाली नागरिकता पर विभिन्न प्रतिबंध भी लगाए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में कोई देशीयकृत नागरिक वहाँ का राष्ट्रपति निर्वाचित नहीं हो सकता। 1955 के भारतीय राष्ट्रीयता कानून के अनुसार देशीयकृत राष्ट्रीयता के आधार कुछ प्रमुख माने गए हैं, जिनमें है संबंधित व्यक्ति ऐसे देश का नागरिक न हो जहाँ भारतीयों को राष्ट्रीयता प्राप्त करने में कानूनी बाधा हो। व्यक्ति दूसरे देश की राष्ट्रीयता छोड़ने के लिए तैयार हो, प्रार्थना पत्र देने से पूर्व एक वर्ष तक भारत सरकार की नौकरी की हो या भारत में निवास किया हो, संबंधित व्यक्ति का उत्तम चरित्र, भारतीय भाषाओं का पर्याप्त ज्ञान और भविष्य में भारत में रहने का इरादा हो। तो इस तरह से अलग अलग देशों के द्वारा भी कुछ अपने नियम और कानून कायदे बनाए जाते हैं। फिर है पुनः प्राप्ति द्वारा राष्ट्रीयता। जब एक राज्य के स्वाभाविक नागरिक अपने मौलिक राष्ट्रीयता को विदेशों में देशीयकरण के बाद अथवा अन्य किसी कारण से त्याग देते हैं, तब व्यक्ति कुछ शर्तों को पूरा करने पर अपनी खोई हुई मौलिक नागरिकता को पुनः प्राप्त कर लेते हैं। इसका तात्पर्य है कि एक बार खो देने के बाद पुनः उस देश की जो निर्धारित शर्तें हैं उनको पूर्ण करने पर एक व्यक्ति पुनः नागरिकता प्राप्त कर लेता है। यह स्थिति देशीयकरण से भिन्न है, जिसमें स्वाभाविक नागरिकता को खोकर एक दूसरे राज्य की राष्ट्रीयता प्राप्त की जाती है। भारत से भागकर अनेक मुसलमान सन उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान पहुँचे। कुछ समय आनंद भोगने के बाद उन्हें पाकिस्तान में उचित स्थान एवं सुविधा नहीं मिली। वे तो शरणार्थी के रूप में रहे, अतः पुनः भागकर भारत में आ गए और प्रार्थना देकर भारत के पुनः नागरिक बन गए। इसी आधार पर लाखों व्यक्ति जो लंबे अरसे से श्रीलंका, बर्मा या दक्षिण अफ्रीका में रह रहे थे, जब वहाँ की सरकारों ने वहाँ का नागरिक मानने से इनकार कर दिया या उन्हें नस्ल के आधार पर अनेक अधिकारों से वंचित कर दिया, तो वे पुनः भारत भाग कर आ गए और वहाँ पुनः नागरिक बन गए। तो भारत इस मामले में बहुत उदार रहा है, ये हमें समय समय पर उसकी नीतियों से पता चलता है। अधीनता द्वारा भी राष्ट्रीयता एक अलग प्रकार है, क्योंकि एक राज्य को विजित करके जब विजयी राज्य उसे अपने में मिला लेता है तो विजित राज्य के नागरिकों को उसकी नागरिकता प्रदान की जाती है। जैसे 1870 में जब फ्रांस के अल्सेस लॉरेन प्रदेश को जर्मन साम्राज्य का अंग बना दिया गया तो वहाँ के निवासियों को फ्रांस की नागरिकता के स्थान पर जर्मनी की नागरिकता प्रदान की गई। इसी तरह से किसी प्रदेश के हस्तांतरण द्वारा भी राष्ट्रीयता प्राप्त होती है। जब किसी प्रदेश का हस्तांतरण दूसरे राज्य को कर दिया जाता है तो उस प्रदेश के नागरिक उस राज्य की राष्ट्रीयता प्राप्त कर लेते हैं जिसके लिए हस्तांतरण किया गया है। तो राष्ट्रीयता को प्राप्त करने के अनेक तरीके हैं, विभिन्न देशों के अलग नियम हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत सी महत्वपूर्ण नियमों की अवधारणाएँ हमें देखने को मिलती है राष्ट्रीयता से संबंधित। धन्यवाद।